गुड मानेंग, धुरंदश विशे गुजरातीमा, आजे आपड़े भणेशु पाठ बावीस हिमालेमा एक साहस। गयातासमा अपड़े निबंदलेखन कर्यु हतु, ते तमे निबंदी नोटमा लखी दितु हसे, अने अपड़े वियाकरणनों पुंडरा बड़तन पन जोयु हतु तो आजे आपड़े पाठ बावीस हिमालेमा एक साहस बणवाना छे विद्यात्यों तो प्रस्तुत पाठ अंगरेजी बाशामा लखायेली जवाहलाल नहरुनी मारी जीवन कथाना मादे भाव देशाये करेला गुजराती अनुवदमा थी लेवामा आव्योच नहरु पोते सासिक हता त्यों पोताना पित्राइ साथे अने कट्वाड़िया सुधी पहाडों मा रखडता हता अने लदाकना रस्ते चड़ेला सासिक नहरुए पुतानी एक टुकडी साथे हिमालै स्थीर अमर्नाथनी गुफासुदी पहुचवानो प्रयाश शरू करे हतो हिमा छादित सिखरो अने हीम नदियो वच्चेना आ सासिक प्रवाशनों सरस्वर्णन आकृतिमा अपड़े जोवानुचे अन्तिन चरण मा जरूरी साथनोंना अभावे हिम नदि पसार करता खोभण मा नहरुनो पग लपसी पड़ेलो पन दोडाने कारणे ते बची गएला नाचुटके प्रवास अधूरो राखी परत फर्वु पड़ेलो साहस अने हिमालई प्रेमना सहच सहली मा लखायल मन भावन वर्णोंने कारणे कृती रदेश पर्षी बनी छे विद्यात्यों तो चलो आप लेखक छे जवाहलाल मोतिलाल नहरु एनू पुरुनाम लगजो जवाहलाल मोतिलाल नहरु अने तेनों साहित्य प्रकार चे प्रवास वर्ण तो आप्रवास वर्ण मा जवाहलाल पोते प्रवासना सोखिन अने सा सिक छे पराबर ते आपड़े जोवान चे चालो एनू परी चे मेड़वी लए जवालल मोतिलाल नहरु नो जन्म अहलाबाद मा थयो हतो जवालल नहरु ना कुटूम्यो मुड काश्मेन ना वतनी हता विदेश मा वकिलात नो अभ्याश करी ने तेओ अहलाबाद मा वकिलात शरू करी गांधी जी साथे आजादीनी लड़ेट मा जोड़ाईने स्वतंत्र संग्रामना तेओ अग्राणी बन्या हता विद्या थयो तेमने साइत्यमा खूब रसतो डिस्कवरी ओफ इंडिया गलम्सिस अफ वर्ल्ड हिस्ट्री जेवा पुस्तको तेमने अंग्रेजीमा लख्या चे तेमनी दिक्रेने स्वतंत्रता विशे लखेला 30 पत्रों प्रकाशन लेटर कों एफा भादर ओफ वीस डोनर नाम थी थायलू छे तेवो भारतना प्रतम वड़ा प्रतार हता अने भारत सरकार तरप्थी तेमने भारत रतनू सन्मान एनायत थयू हतू विद्यार्थयो नीचे लिती करो तेमने भारत रतन तरप्थी सू मढ़िव हतू ये तमने परिक्षा मा पूछाए तो भारत सरकार तरपती तेमने भारत रतनु सन्मान एनायत थयू हतु बराबर चलो हवे चोईए बीजो फकरो अंग्रेजी भाषा मा लखाए जवाला नेरुनी मारी जीवन कथा ना महत मादे भाई देशा ये करेला गुजराती अनुवाद माथी आ अंस लेवा मा आवियोशी तमने पूछाए कि से माथी लेवा मा पूछ सासिक नेरुए पोता नी एक टुकडी साते हिमालै स्थीर अमरनाथ नी गुफा सुधी पहुच्वा भोमिया साते प्रवाश कर्यो हतो तेनू वर्णन छे वर्णा नामा छे हिमा छादी सिखरो अने हीम नदियो वच्चेन आ सासिक प्रवाश नू सरस्वर्णन आक रुती मा जोवा मडे छे अंतिम चरण मा जरुरी साधरोन अभावे हीम नदी पसार करता खोबण मा नहरुनो पक्सुत जाए छे लबसी पडता दोडा ने कारणे बज़े छे ना छुटके प्रवास अधुरो राखी परत फरवू पड़े छे साहस अने हिमाले प्रेम आक रुती मा थी प्रगट थाए छे साधी सरण अने सहचे लिमा लखायेल मन भावन वड़ननों निक कारणे इकृती रदेश परशी बनी छे चालो तो हापडे पाठनी शरुवांत कलिये मारु लगन थायू ए साल उनाड़ाना केटलाक मैना अमे काश्मीर मा गाड़या प्रवास अंसमा जवालाल, मोतीलाल, नहरु निवात चे के मारु लगन थायू ए साल उनाड़ामा केटलाक मैना अमे काश्मीर मा गाड़या कुटुमने स्रीनगर नी खेण मा छोड़ीने हुमारा पित्राई लखो पित्राई एकले काकाना छोकरा पित्राई साथे एक अठवड़या सुधी पहाडों मा रखड़यो अने लदाखने रस्ते चड़यो तो लेखक प्रवास ना खुबस सोखिन हता विद्या थियो तिबेट नी सपाटिव पर जता जंगल ना उचामा उचा प्रदेश नी ए साकड़ी अने निर्जड़ खिनो नो आमारो प्रथम अनुबव हतो जोजीला घाट नी तरफ साव वेरान लखो उजड़ नकरो खड़क देखातो हतो खड़क इछले पाहड अत्वा पत्थर एस आकड़ी खिन मा अगलने अगलऑ अमे कुछ करवी इछले लखो आगल वद्यू नोट चौकणी काडे लीच्चे विद्या थियो नीचे लेटी करी ने लखो कुछ करवी इछले आगल वद्यू करता गया अमारी बन्ने बाजुए पहाडो उभा अता एमना सिखर उपर हिमनो मुगुट चड़की रहे वतो मुगुट एटले लखो मुगुट माथे पैरवानू साधन्मने हीम एटले लखो अतिशे ठंडू बरफ अने उपर्थी नीचे हिमना ना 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 प्रता प्रपातो लखो प्रपात एटले दोध अमारू स्वागत करवाने जाने अति मंद मंद एटले दिमूगतिये उत्री रहा हता पवन ठंडो ठंडो एटले सितल अने आकरो हतो पण सुरजना तड़कानो मधूर तड़को अने हवा एटली निर्मल एटली लखो स्वाच्छ हती के गणिवार अमें एक स्थाने थी बिजा स्थान वच्चेना अंतरविशे छेतराय अने दूरना स्थानोंने पासे मानता एकांत वत्तु जतु हतो व्रुक्षो अने वनस्पती पन अद्रश्य थया हता मात्र नकरो, खड़क, हीम अने बरव अने क्यांक्याक बहु कुश्पो अने छता आ जंगली अने वेरार प्रकुरती मंदीरों मा हुँ कांक अजब त्रुप्ती अनुबवतों अने स्पूर्ती थी आहला थी उबरातों हतो रवे प्रकुरती एटले निशार्ग था से आहलाद एटले हर्ष अने आनद विद्या थे तो हिमालाइक पर जता बन्ने बाजुए बरफ ना पहाड उबाता अने तेमना सिखरों पर सुन्दर हिमनों मुगुट चड़की रहे हतो उपर थी नीचे सुधी हिमना नाना प्रतापो प्रपातो तेना संदर्यमा वधारों करी रहाता विद्या थे पर परती या त्या सुधी आपड़े जोई व्रुक्षो अने वनस्पती अद्रश थे आता अने मात्रसु देखातो अतो नकरा खड़को हीमने बरफ अने क्या कज पुष्पो अने छताई जंगली वेरान प्रकुरुती पती चला पर जोई आ प्रवास दन्म्यान मने एक रोमांचक अनुबव थयो लखो रोमांच करे तेवो जोजीला घाड छोड़ी ने आगड एक जग्या है एनू नाम हुँ धारू छुके माता यान हतु अमने केवामा अव्यू के अमर नातने गुपा आइथी मात्र आठ माइल छे केटली माइल विद्या थयो आठ माइल छे हाँ एक खरू के अफाट हीम समुथी डंकायलो एक जबजस्त पहाड उडंगवानों पड़े वहतो अफाट इटले खुब विशाड और अबर अने पड़ा बेटले छावनी थाए विद्या थयो रेवा माटे नो मुका मात्र आठ माइल तो काई विशातमा नहां हतु होश्माने होश्मा अने अनुबव नहावाने लिदे अमे ए ओडंगवानों नेनाय करियो अग्यार अजार पांसो फुटनी उच्चाई आवेला अमारा पड़ाव थी अमे निकड़ी पड़या अने एक नानाकरी तुकड़ी लाई पहाड चहड चड़वा लागया त्यानों एक बरवाड अमे भोमिया तरीके साथे विदो लखो भोमियो इटले मार्ग दर्शकाव सव दोड़ाने साकड थी एक बिजानी साथे संकड़ाई अने खीम नद्यो उडंगता चड़ता गया अने अमारी मुश्केली वद दी गया स्वास लेओ का एक मुश्केल थाई पड़ेओ अमारा मजूरो बव भार्थी लदाएला नो था बरवर तमे जो विद्याते हो को क्या हिया चारे बाजो हीम समूती दककाईलो पहाड तो विशाड हीम सरोवर पड़ेओ अने हीमा छादी सिखरो थी विटडाएलो भविय बराबर पहाडो देखाता हता तो लेखा के जीवन मा एक वार हीमालेनो प्रवास करोज इवी इच्छा हती अने लेखा को टोकडी लएने पहाड चड़वा माड़य विद्यार थी बराबर तो ते ओ जेम जेम हीम नदियो ओडमता चड़ता गया तेम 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 तेमने थाकी ने लोत पो थेई गया एमनी साते जे मजूरो हता एमनी पासे बहु सामान नहों तो छत्ता पन लोईनी उल्टियो तेओ करवा लागया विद्यार थी उसे ने उल्टियो करवा लागया लोईनी उल्टियो करवा लागया लोईनी उल्टियो करवा लागया हीम पडव पण जणसा नी जे मामें चडवता चडवू चालू राख्यू। अमें अमारे पड़ावे थी सवारे चार वागे निकड़या हता। अमें अमारे पड़ावे थी सवारे चालू राख्यू। अने आम ही मारे नू संदर या खरिका के वातो अदबूत हतो। ही मने दुम्मस पड़ता जता था। एटले आ द्रश्य पन अमारी नजरागरती अद्रश्य थाई गवू। अमें केटलिक उचाई हता एतो हुँ जानतो न थी पण हुँ धारू छुके। पंदर जार के सोड़ जार फुटने उचाई तो जरूर हो भुज जोई है। काराण अमनातनी गुफाती अमें बहुं उची हता। हवे लगबग अर्धा मायलनू आहीम सरोवर ओडंगी पेले पार आवेली गुफाये पहुँचवानों हतो। अमने लागियों के हवे चड़वानू पूरू थायू छे। एटले मोटी मुश्केलियों ओडंगी चुक्या। एटले साव थाक्या हता छता पण प्रसंत चीते नवी मंजिल सरू करी। अमने लागियों लागियों के हवे तो थोड़ी कज बाकी शे। पने हुँचतु नई विद्या थे। रस्ता मा अनेक जग्याये हीम नद्यों मा मोटी वोखण खोबणों आवेली हती। अवेला खोबणों वेटले गुफाव। अने अनेक ठेकाने ताजु हीम पड़वाने लिदे आवी खोबणों देखाती नहती। अजानता पग मुक्यों तो गड़ गप गया। जो अजानता भी पग मुक्यों तो अंदर पड़ी जवानी भी खती। अने साच्चेज तेम थरूसु थय। साच्चेज लेखकनों पग हसाई गय। आ ताजा पड़े लाहिम थी हूँ छेतरायो अने मारू आवी बन्य। मैं बग मुक्यों के तरताज बरब धसी पड़े। तमने प्रश्ण पूछाय के खोबण मा बग लपसवा छतालेखक केवरीते बच्या। अने हूँ एक बयानक अने पहड़ी खोबण मा लपसवा आ खोबण मा एक बयानक उंडी खाई हती। अने तेमा जे गयो ते युगोरा युगो सुधी त्यां सुरक्षित्रते डटाई रहे। ए वी से कसी संका ना थी। पन फिला दोड़ाए मने पकड़ी राख्यो। अने खोबण मा थी खैंची कड़वा मा आवे आने ए रीते लेकशी बची गया विद्ध्यात्य। ए रितित अमारी प्रश्णनों जवाब लखवानों छे वोखणनी एक बाजुए हूँ वडगी रहो अने मने खेंची काडवामा आवे आथी अमारा हाजा गगडी तो गया छता आमें अमारी कूछ चालू राखी तो आटला तेम छता पणि लोखो तो चालू ज़ राख्यो पड़ आमा खोबणनी संख्या आने विशार्ता वदिती जती हती अमारी पासे एमानी केटलिकने ओलगवाना साधन सामागरी रहा न हता एटले आकरे थाकी साउनी रास थाई अमें पाच्छा फर्या अने अमन नाथनी गुफा ना दर्शन करवाना रहा ते रहा जो विद्यातो ते आती एटले सुधी गया विद्यातो तेम छता पाण एपाच्छा वड़े आ प्रवास दर्म्यान तेमने शू थयो मुश्केली पड़ी एटले अमन नाथनी गुफा सुधी तेओ पहची शप्या नहीं विद्यातो तमने पुछा एके प्रवास दुर मुखेने आवू पड़ियो ते तमने योग्या लागियो के नहीं वराबिन उच्छा वहवे आपड़े चुईये काश्मिन ना उच्छा गिरी वरो अने खेणों तरप मुँ एटले बदो मुख्द बने वो लखो मुख्द एटले लखो मुख्द पमाडे तेवू उसा मुख्द के पाच्छा तरत त्या जवानों में निश्चरी करयो अने प्रवास उनों गाट गड़ेो तो लेखक प्रवास ना खुब सके नता आमानों एक तो तीबेट ना अलोकिक सरोवर मान सरोवर नी अने पासेज आवेला हीमा चादित कैलास नी यात्रानों विच्चार हतो तो लेखक ने बै स्थड पर जवानों विच्चार हतो वितिया तो एक तो मान सरोवर अने विजू छे कैलास नी यात्रा ए विचार मात्रे हुँ आनिन्ति उब्रातो ए वातने तो अधार वरस्थेया छता आजेपाण कैलास औने मानसरोवर्ती हुँ एटलो ने एटलो दूर छु लेखक जैशक्या नथी विद्यादी अने कवार काश्मे जवानी धनिये इच्छा चता कदी पाचो काश्मे जईशक्यो नथी अने रोज-रोज राजकाज ना अने लोग सेवा ना वमणमा वधारे निवधारे कुछवातो गरुछु गिरीवरो चडिने अत्वा दर्या उळंगीने मारी प्रवास लालसा त्रुप्त करवानी बदले जेल जात्रा नी थी मारे ए त्रुप्ति करवी पड़े छाने छता एवा प्रवासो ना गोडामू घडी ररोज छुए जवाला नेरू जेलमा पण गया अत्ता विद्यार थे ए आनन्द जेलमा पण कौन लई शके एम छे औने जेलमा बिजू करवानू पण शुफई एटले हजुमू ए दिवसना स्वपनों जोँछू जारे हिमालाई मा रखडतो रखडतो मानसरो औने कैलास ना दर्शन ना मरा मनोरत हुम पूरा करी शकू लेखक जेलमा छे तेम चत्ता पण विद्यात्यों प्रवासना स्वपना सेवी रया छे। दर्म्यान जीवननी पडो जपड़ा बंद वही जाय छे। युवा अवस्ता माती अधेड अवस्ता मा प्रवेश थाय छे। अन्ने ए पची वधारे बुरी अवस्ता आवीज रहे छे। इटले गणिव तो पण ए प्रती प्रवास कदी एडे जतो नथी विद्यात्यों आब नेमा प्रवासमा जवानी लिखक नी इच्छा सुथेगे अधोरी रेगे। दील एटले रदय। अदम्य उत्सा सदेव एटले लखू हम्मेशाने कायम। तलसी रयो गिरी हुमू एटले गिर एटले परवत अन्ने गिरी वर एटले परवतुमा स्रेष्टम। हुमू तणी सान्ती थी। परवत तमने पूछाए कि आपाट सेमा थी लेवा माल्यों छ अन्य चायी औने मारी जीवन कथा मा थी आपाटलेवा मा आव्यों छे विध्या थे। तो लेखक नो तमने जोगे प्रवास वर्णन जवालाल मोतिलाल नहरू। पोता ना प्रवास नो वर्णन करता आलादिक वर्णन करें छे विध्या थे। farmer। पच्छी पुचा आए के लेखा के कुटुम ने क्या छोड़ियू हतु तो लेखा के कुटुम ने स्री नगर नी खेनमा छोड़ियू हतु तो माया माता यन्ती अमबनात नी गुफा किटलो मायल दुन मायल छे तो अलगबक आट मायल छे तो लेखा के बरवाड ने सामाटे रिदो तो बर्वाडने भूमिया तरीके लिदो आताव आ प्रमाणे तमारे जवाब लखवानो रैशे विद्ध्या थियो। बरागे तो चलो हवे अपड़े सब्द सम्झूती जोईए। ठंडो बर्व। मुगुट इटले माथे पहरवानू साधन। प्रपात इटले दोद। वेरान इटले उजड। अहलाद इटले हर्ष अने आनल। अफाट इटले खूप विशाड वो खड़को इटले खो अत्वा गूफा अत्वा खाड। युवा अवस्ता इटले युवा शब्द निर्मड एटले मलीन, विशाड एटले संकूचिल, भव्य एटले सामान्य, प्रसन एटले उदार, द्रश्य एटले अद्रश्य, सुरक्षित एटले असुरक्षित। अवे जो ये शब्द समुमाते एक शब्द आप। सरीरे मोट्टू पन अक्कल माथ ओचो तोसु आवे जडशू, विजो ची निमाले माथी निकर्ती खुब ठंडा पाणीना प्रवास वाडी नदी, तो आउशे हीम नदी, रस्तानों जानना आतो थशे बुम्यो, कुद्रतनू सुन्दरधाम तो आउशे प्रकृती मंदीर बरफथी डंकाईलू तो आउशे हीमा छादित, वैता पाणीमा थत्तू कुन डालू तो आउशे वमड़, जया जवानू धायलू छे तेस्थर तो गम्यो अत्वास थान, राजकारणने लगतू कारिया तो थशे राजकाज, अची अडदी उमरे पहुंचेलू तो थशे आदेर, अची ये रोडी प्रयोगना अर्थाप, थाकी ने लोद थाई जवाँ तो जवाँ बावते अतिशाय थाकी जवू, वीचुचे कंठे प्राण आववातो आवशे खूब मुश्केल कारिया हवू, अची हाजा गगडी जवातो खूब गवराई जवू, अची गो प्रवातो आयोजन करूँ अथवा विचारू, चलो आप्रमाणे तमे शब्द समुवू लखवानु छे, अने तमारी नोटमा तमे द सगरा शब्दो लखी नाक्चू, चलो हवे जोई स्वार्द्या, नीची आपेला विदानों माटे साचो विकल पसंदकरी खरानी निश अने ड छेल्लों अनुबव, अतो जबाबावसे प्रथम अनुबव, अतो बरावर, चलो वीजो प्रश्णा, हीम नदी ओडंगवाना साधनोंना अबावने कारणे, पाछा फर्या, आगळवत्या, रोकाई गया, किस सफढ थाया, तो हिम नदी ओडंगवाना साधनोंना अ बावने कारणे पाच्छा वड़िया विद्यात्य। बराबर आरिके लख जो। चलो हवे जो ये प्रशन नम्बर बेड़। नीचेना प्रशोना एक बे वाक्यमा उत्तर लखो पल। प्रवासमा लेखकने कयास्थडे जवानी इच्छा हती। अमरनाथनी गुफाना दर्शन करवानी हती विजु। प्रवासमा लेखकने साथे कौन हतु। तो प्रवासमा लेखकने साथे तेनो पित्राई पोतानी एक टुकडी भोम्यों अनेक मजूरों हता फरी बलूचु। प्रवास मा लेखक नी साथे तेमनों पित्राई पछी पोतानी एक टुकडी बोम्यो अने मजूर हता विद्याते हो। त्रीजु बोलो चुँ बोखण मा बग लपस्या छता लेखक कैरीते बचया बोलो तो विद्याते हो। बोखन मां लेखक नो पग लपस्यों पन गोडाये तेमने पकडी राख्या अन्ने लेखक दोडाने वडगी रहेला तेमने बोखन मां थी खेची कडवा मां आव्या अन्ने ए रिते लेखक बच्ची गया विद्या त्यों एक वाक्ये मां जवाब मां विजया बैत्राण उच चर्चा करूँ छो ए तमारी नाट्ट बुक मा लखवानु छालो लखो प्राश नमबर चोथ अमर्नाथ जता मजूरो ने सी तकलीप पड़वा लागी जवाबाव से स्वास लेवानी तकलीप पड़वा लागी चलो होए पांच में एक छेल्लो लखी दो हिमा चादित शिखरो थी विटड़ाये लो ए भव्यद्रश्य केवू लागतू हतू जवाब लखो देवोना मस्तक तरब मुगुट जेवू उसकेव अतू देवोना मस्तक पड़ना मुगुट जेवू जेवा मुगुट जेवू चलो हवे जोई आपने प्रश्ण नांबर तो निचेदा प्रश्णों ना उत्तर पांस ताथ वाक्यों मा लखो कितले वख्यों मा लख्वाना चे विद्या त्यों? 57 वख्यों मा लख्वाना चे पलू पाठने आदारे हिमालेनी साहस यात्रानू वर्णान करो पाठने आदारे हिमालेनी साहस यात्रानू वर्णान करो हिमालैनी यात्रा खरेखर सासी खती, उंच्या प्रदेश पर साकडी अने निर्जन खीणों हती, साव वेरान नक्रो खड़क देखातो हतो, पवन ठंडो अने आक्रो हतो, हवा निर्मण हती, एक स्थान थी बिजास्थान वच्चे ना अंतर विशे छेत्राई जवातो, नक्रो खड़क, हीम अने बरफ, अफाट हीम समूथी डंकाईल जबर जस्त पहाड उडंगवाना हता, तो सोवेशू करियो, सव दोड़ानी साकड़ती, एक बिजासाथे, संक्राई, अनेक हीम नदियो उडंगवा, उडंगता चड़ता हता विद्याथ्यों, अने जेम जेम उपर जेते सु मुश्केली पड़े, स्वास लेवो मुश्केल थाई पड़े हतो, मजूर अने सु थाई, लोईनी उल्डी थवा लागी, हीम अने दुम्मस पड़ता जता हता, रस्ता मां अनेक जग्याए, हीम नदियो मां मोटी खोबनों आवती हती, अनेक ठेकाणे तो हीम ने लिदे, खोबनों देखाती पड़ना हती, अजानता पण पग मुकाए तो गयाद समझू, लेख़़़़़़ पड़ एक बार आवी खोबन मां लपस्या, पण दोड़ाने लिदे सु थाई गया, बची गया विद्या थ्यो, आ यात्रा खूब कपरी हती, लेख़़़ कने तेमनी टुकडी तो साधन सामगरी ना अभावने कारणे, तु थे गयो, थाके ने निरास्था ये पाची फरती हती, आम खरेखर हिमालैनी यात्रा करवी, ए एक कपरी कसोटी हती, अने साहस एक विरल व्यक्तीच करी शके, रवर ए साहस कौन करी शके, एक विरल व्यक्तीच करी शके, रवर चला हूँ तमने पुछू विद्या, ते प्रवास अधूरों मुखी ने आवू पड़ियू, ते त लेखक ने जीवनमा एक वार हिमालैनो प्रवास करो, जेवी इच्छा हाती, लेखके सो करुखब जेवी ते तो टुकडी लेने पहाड पर चड़वा माड़िया, ते ओ जेम जेम हिम न दियो ओडंगता गया, तेम तेमने मुश्केली वद्वा लागी, के विरिते, कारण क तेमने स्वास लेवामा पन तकलिप पड़वा लागी, हीम पड़वा लागी और हीम न दियो लपस्त्री थाई गई, बाकी बद्धा था किने लोद थाई गया हता विद्यार्थियो, डगलू भराता पन प्राण कंठे आपवा लागी, मुटी मुटी मुश्क्यो लिवा लेखक नो बग खोबण मा लपसी गयो, पन सारू अतू विद्यार्थियो के दोडू ववाती तेवो बच्ची गया, खोबण नी संख्या ने विशारता वदता लागी और लेखक नी टुकडी पासे अगडवद्वा नी साधर सामगरी न रहा विद्यार्थियो, अने माट अने विद्यार्थियो निरास्थाई, थाकी निरास्थाई पाच्या खरें, ए योग्यात छे बरावनिमारा मंत प्रमाण, जो तेवो अमनातना दर्शत परी शक्या हो, तो सारू अतू, परां तू साधन सामगरी ना अभावे आगर प्रवास करो योग्या न थी, तेमा ज जोखा मतू, माटे तकलिफो मा मुकाव एना करता पाचा फर्वूज योग्या शे, अने फरी थी योग्या साधन सामगरी साथे आयोजन बद प्रवास करो, एमा अत्वनुचे विद्याथे, आपड़े क्या इपन जिये ने, तो बद्धू आयोजन करी लेओ, बराबर सिक तानी साथे पूर्व आयोजन, जर्वी साधन सामगरी अने उचित, उप्योक अनिवारिया शे, जीवना जोखो में प्रवास करवाने बदले, आयोजन बद्ध प्रवास सफ़ड ताने वरे शे, अने वधारे आनंद आपे छे विद्याथे, आमात अकणने बहुच इन तारेश, अने माटे लेखा कने तरनी टुकडी प्रवास अधूर मुकीने पाच्छा आविया इमारा मन्तितो योग्यस, आ प्रश्ण पुछाये तो तमारे एरीते लखान, हवे आपडे प्रश्ण नंबर बै, लेखा के वर्णा वेलू हिमालैनु पूद्र सोंदर ये तम पारा शब्दो मा लखो, अत्या सुधिया आपडे शब्द सम्जूती, पछे MCQ एक वाक्यामा जवाब बराब एनी चर्चा करे, आपड़े विजो प्रश्णा छे, ए आगार्ना विडियो मा आपडे जोईसु विद्ध्यात्यो, त्या सुधिया तमारे लखे रागो